नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel crazy fantasy guruji में। जी हाँ फ्रेंड्स, आज मैं आपको ऐसी tips and tricks dream11 का यूट्यूब में आपको कोई नहीं दिया होगा। आज मैं पहली बार आपको पांच टिप्स एंड ट्रिक्स देने वाला हूं कि आप mega grand league GL कैसे विन कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो पहले एक नंबर में आता है match सिलेक्शन। तो आपको match ऐसा सिलेक्शन करना है, ऐसा match खेलना है कि जिस match को आप पहले से जानते हो, किस match को आप पहले से देखे हो, कौन सा प्लेयर कब आएगा, कौन सा प्लेयर कितने डाउन में खेलने आता है, कौन सा बॉलर चार ओवर आज करेगा, ये सब आपको फुली नॉलेज करके ही match आपको लगाना है, तभी आप mega grand league GL win कर सकते हैं। तो एक नंबर में ये हो, हो गया सिलेक्शन match. सिलेक्शन match यानी आपको बता ही दिया, जिसमें match को आप जानते हो उसी match में आपको खेलना चाहिए। अब दूसरी टिप्स की ओर बढ़ते हैं। तो दूसरी टिप्स ये है टीम कॉम्बिनेशन। टीम कॉम्बिनेशन आपको ऐसा बनाना है, सबसे हटकर, सबसे अलग आपको बनाना है। ऐसा बनाना है जैसे कोई भी dream11 में उस तरह का ना बनाया हो। जैसे कि मान लो कि अगर विकेट कीपर सेक्शन में से चार प्लेयर को खेला है तो चार प्लेयर में से आपको तीन प्लेयर मैक्सिमम अपनी टीम में आपको रख लेना है। इसलिए रखना है क्योंकि टीम कॉम्बिनेशन आपको सबसे अलग हटके होना चाहिए, तभी जा कर के आप team grand league mega grand league win कर सकते हो। तो ये हुआ दूसरा tips and team combination. Team combination में एक और चीज़ आता है, जैसे टीम आप जिस समय बना रहे हो उस समय आपको ये देखना है कि टीम में प्लेयर, जैसे मान लो कि इंडिया की टीम खेल रही है तो उसमें कितने लेफ्टी को खिला रही है, कितने राइटी को खिला रही है, ये चीज़ आपको ध्यान देना है। तो उस टिप्स के बारे में आपको आगे बताऊंगा। लेफ्टी और राइटी कॉम्बिनेशन टिप्स है, उसके बारे में आपको बताऊंगा। तो ये हुआ दूसरा टिप्स एंड ट्रिक्स। तो चलिए अब तीसरी टिप्स एंड ट्रिक्स की ओर बढ़ते हैं। तो तीसरी tips and tricks lefty righty combination, जो मैंने आपको अभी पीछे टिप्स में जो बात कर रहा था उसी के बारे में ये आपको लेफ्टी राइटी कॉम्बिनेशन कैसे बनता है इसके बारे में भी आपको फुली नॉलेज करके फुल आपको डिस्कस कर, करके मैं आपको बताऊंगा। लेफ्टी राइटी का कॉम्बिनेशन ये होता है, जैसे आप मान लो कि दोनों तरफ ग्यारह ग्यारह, दोनों तरफ का प्लेयर बाईस, तो बाईस प्लेयर में आपको एनालाइज करना है कि बाईस प्लेयर में कौन सी टीम में ज़्यादा लेफ्टी को खिलाया जा रहा है, ज़्यादा राइटी को खिलाया जा रहा है, कौन लेफ्ट आर्मर है, कौन राइट आर्मर है, बॉलर कौन है, ओवरब्रेक बॉलर कौन है, लेफ्ट आर्मर ऑर्थोडॉक्स हैं। ये सब आपको पूरे 22 प्लेयर में से एनालाइज करना है। एनालाइज कर, करने के बाद अगर लेफ्टी को जिस टीम को लेफ्ट ज़्यादा खिला रही है तो दूसरे टीम में आपको राइट आर्मर ओवरब्रेक बॉलर को आपको अपनी टीम में ज़्यादा रखना है और लेफ्टी को आपको ड्रॉप करना है, इसलिए कि ओवरब्रेक बॉलर जो होता है लेफ्टी को आराम से आउट कर देता है। तो ये चीज़ ध्यान में ही रख के चलना है। अगर आप लेफ्टी को रख रहे हो तो आप ओवरब्रेक बॉलर को मत रखो, इसलिए कि तलवार के एक म्यान में दो तलवार कभी नहीं रख सकते। तो आपको ये चीज़ ध्यान रख देना है। तो ये हो गया लेफ्टी राइटी कॉम्बिनेशन। तो चलिए अब अगला टिप्स एंड ट्रिक्स की ओर बढ़ते हैं। इसमें चौथा टिप्स एंड ट्रिक्स ये है, रिस्की प्लेयर, रिस्की तीन चार प्लेयर आपको टीम में होना ज़रूरी है। रिस्की तीन से चार प्लेयर आपकी टीम में है तो आप मेगा जीएल विन कर सकते हो। रिस्की का मतलब ये होता है, जैसे मान लीजिए बारह परसेंट तेरह परसेंट प्लेयर हैं, सिलेक्शन आपको हम अपनी टीम में रखेंगे और नब्बे सत्तर अस्सी ये जितने भी प्लेयर हैं इन लोगों को तीन चार प्लेयर को
मैं ड्रॉप करूँगा। ज़्यादा प्लेयर आपको रिस्क नहीं लेना है, तीन चार प्लेयर आपको लेना, आपकी टीम में रिस्की होना चाहिए, तभी आपको मेगा जीएल विन कर सकते हैं। ये हो गया चौथा टिप्स एंड ट्रिक्स। नंबर पाँच, कैप्टन वाइस कैप्टन सिलेक्शन कैसे बनाना है इसके बारे में चलो अब डिस्कस करते हैं। पांचवा टिप्स एंड ट्रिक्स, कैप्टन आप उसी को बनाओ जिसको चार ओवर बॉलिंग मिले और जिनका बैटिंग ऑर्डर आ जाए और आराम से वो बैटिंग करे। ये पता चला कि नौवें नंबर पे आ रहा है, हमने उसको कप्तान बना दिया तो कितना रन मार के देगा। हमको तो ऐसे प्लेयर को आप कप्तान बनाए कि जो बैटिंग ऑर्डर जिस जिस का पहले हो गया है उसको आप बनाएं, और हो सके तो बॉलर में आप बनाएं जिनको चार ओवर मिल रहा हो उसको बनाएं कैप्टन, मतलब उनके पास फुल चांस हो उसी को आप कैप्टन बनाओ।
और ऐसे प्लेयर को बनाओ जिनका सिलेक्शन पैंतीस सौ, छत्तीस सौ, चार हज़ार ऐसे प्लेयर को बना दो, आराम से आपका मेगा लीग विन है। गारंटी नहीं लेता हूँ कि हम मेगा ग्रैंड लीग आज जीत ही जाए जाओगे, लेकिन हाँ आज नहीं जीते हो तो कल जीतोगे। कॉम्बिनेशन आपका अच्छा होना चाहिए, एक ना एक दिन आपको विन कर करके जाओगे। ये था आपका पांचवा टिप्स एंड ट्रिक्स, ठीक है फ्रेंड्स। तो यही था पांचवा टिप्स जो मैंने आपको बताया। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। और डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ, वहाँ से जाकर आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, ठीक है फ्रेंड। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।